Let's do question number 10th of exercise 5a that is fraction question number 10th is determine first part 2 upon 3 of 15 pens हमें determine करना है 2 upon 3 15 pens का कितना आएगा first part of 10th question that is हमें दे रखा है 2 upon 3 of 15 pens दे रखा है तो कैसे करेंगे देखे 2 upon 3 as it is लिखेंगे off का मतलब होता है into 15 अब कैसे करेंगे या तो आप ऐसे करिए कि ऊपर की multiply ऊपर करिए और नीचे की multiply नीचे यहाँ नीचे कुछ नहीं है तो उसके नीचे हम 1 माल लेते हैं या तो ऐसे कर सकते हैं लेकिन इससे भी simple तरीका होता है देखें ऊपर नी एसे नहीं कटेगा same place पर क्योंकि यहाँ पर यह numerator यह denominator है यह denominator है यह denominator है तो numerator और denominator सेम नंबर से कट सकता है हमेशा लाइक देखें 3 1s 3 3 5s 15 हमने यह भी 3 से काटा 3 1s 3 और यह भी 3 से काटा 3 5s 15 तो दोनों नंबर मैंने 3 से कट की हैं ऐसे नहीं कट कर सकते कि यह तो 3 से कट और यह 5 से काट रहा हैं ऐसे नहीं कर सकते तो सेम नंबर से दोनों उपर नीचे काटेंगे तो ही कटेगा वरना नहीं कटेगा अब numerator की multiply numerator में denominator की multiply denominator में तो यह कितना आगे 2 5s are 10 और 1 1s are 1 तो 10 upon 1 लिखें या 10 लिखें answer same होगा pens is the answer let's do second part second part is 2 upon 3 of 27 balls तो देखिए 2 upon 3 of 27 balls कह रहा है तो मैंने आपको बताया था 2 upon 3 as it is of का मतलब multiply और 27 balls है तो 27 इसके नीचे चाहें तो 1 लिख सकते हैं कोई ज़रुरत नहीं है otherwise अब यह आपको देख रहा है कि यह numerator में है और इसके denominator में कुछ नहीं है और यह पता है आपको यह 3 के table में 3 भी आता है और 27 भी आता है तो दोनों को 3 से कट कर देते हैं 3 1s are 3 3 9s are 27 अब ऊपर की numerator दोनों आपस में multiply हो जाएंगे क्योंकि multiply का sign है तो 2 9s are 18 और यहां पर यहां पर जैसे pens दिया वा था ऐसी यहां balls दिया वा है तो 18 balls आ गए 2 3rd of 27 balls हमारी कितनी बैटनी है 18 balls let's do 3rd part now 3rd part is 2 3rd of 20 2 3rd of 36 balloons तो यह आया 2 upon 3 of 36 balloons तो यह कितना आ गया देखिए 2 upon 3 of का मतलब multiply 36 equal to आप देखिए 3 1s are 3 यह जाता है और 3 1s are 3 3 2s are 6 बनलब 3 12s are 36 जाता है तो हमने यही किया 3 1s are 3 3 1s are 3 3 2s are 6 आप चाहें तो side में भी divide करके देख सकते हैं 36 को 3 से 3 1s are 3 0 आगया 6 उतारा 3 2s are 6 तो 12 आगया यहां पे देखिए यही 12 यहां लिख दिया अब 12 की multiplication 2 में 12 2s are 24 अब यहां पे क्या आ जाएगा balloons तो 2 3rd of 36 balloons कितना आता है that is 24 balloons answer let's do question number 11th question number 11th is determine 3 upon 4 of 16 cups तो देखिए almost same है 10th की तरह तो हमारा first part था 3 upon 4 of 16 cups तो यह कितना आ गया देखिए 3 upon 4 as it is of का मतलब multiply 16 आप देखिए 4 की table में 4 भी आता है और 16 भी आता है तो 4 1s are 4 4 4s are 16 तो अब यह कितना आ जाएगा 3 into 4 is 3 4s are 12 और यहां पे क्या लिख देंगे हम cups तो हमारा 3 4th of 16 cups कितने बैटने है 12 cups is the answer let's do second part now second part is 3 4th of 28 rackets second part है हमारा 3 4th of 28 rackets तो यह कितना आ गया 3 upon 4 of का मतलब multiply 28 तो यह कितना आ गया 4 1s are 4 4 7s are 28 दोनों 4 के table में आता है अब 3 7s are कितना हो गया 21 तो 3 7s are 21 rackets is the answer let's do third part now third part is 3 upon 4 of 32 books 3 upon 4 of 32 books कितना आएगा देखिए 3 upon 4 of का मतलब multiply 32 अब देखिए 4 1s are 4 4 8s are 32 तो 3 8s are कितना हो गया 24 तो 24 books is the answer 3 अशना हमसर पउर खिसड्रोत सिर्या 2000 तो...? 4 चाज कितना हो एद सता हो मतल जूरस कितना है जד करो जवो एदेखिए 4 by we או पतर ब्रजिकर मतलब